हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू मैं चैनल फ्रेंड्स आज बनाने जा रहे हैं गाजर का हल्वा और इसे हम बहुत ही कम घी में बना कर तयार करेंगे यह बहुत ही टेस्टी बनने वाला है रेसिपी पूरी देखिए और यदि रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी गाजर का हल्वा बनाने के लिए मैंने यहां पर आट से दस गाजर ले ली है और इन्हें अच्छे से धोक कर छील लिया था अब इन्हें मैं कदुकस कर लूंगी कदुकस करने के लिए इसे मोटे छेदों वाली साइट से आप कदुकस कर लीजिए इस तरह से सारी गाजर को मैंने कदुकस कर लिया है इसे आप बारिक छेद वाले साइट से कदुकस ना करें गाजर का हल्वा बनाने के लिए सबसे पहला टिप यही है कि इसे आप मोटे छेदो वाले साइट से कद्दू कस करें अब यहां पर सारी गाजर को मैंने कद्दू कस कर लिया है अब आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं सबसे पहले हम ले लेंगे एक कड़ाई गैस की फ्लेम ओन कर देंगे और दो से तीन चमच घी इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स यह गाजर का हल्वा हम कम घी में बना कर तयार करेंगे और बहुत ही टेस्टी बनने वाला है तो यहां पर घी गरम हो गया है अब मैं सारी गाजर इसमें डाल दूंगे शारी ग्रेटेट गाजर आप इसमें डाल दीजिए और फ्लेम को हमें यहां पर हाई रखना है सारी गाजर मैंने यहां पर डाल दी है अब इसे चलाते रहेंगे चार से पांच मिनट तक इसे हाई फ्लेम पर चला लेंगे गाजर को चलाते हुए मुझे चार से पांच मिनट हो गए है अब मैं यहां पर दूद डाल दूंगी एक खटोरी दूद मैंने यहां पर डाल दिया है लगबग डेड़ कब दूद आप इसमें डाल दीजिए और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि पूरा दूद एबजार नहीं हो जाता और यहां ध्यान रखने वाली बात यहां है कि फ्लेम को हाई ही रखना है जब दूद पूरा अबजार हो जाएगा तो हम इसमें चीनी डालेंगे लगबग आदा कटोरी चीनी मैं यहां पर डाल दूँगी आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें चीनी कम जादा भी कर सकते हैं अब इसे भी हाई फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि चीनी पूरा अबजार नहीं हो जाती 5-7 मिनट में चीनी अबजार हो जाएगी इस तरह से 5-7 मिनट में चीनी पूरी अब्जॉर्व हो गई है अब यहां पर हम खोया डालेंगे तो खोय को हमें ग्रेट करना है और उसके बाद इसमें डालना है इस तरह से चीनी पूरी अब्जॉर्व हो गई है और सारा मिश्रन भी तला छोड़ने लगा है साइट से घी भी निजर आने लगा है इस स्टेज पर हमें फ्लेम को थोड़ा लो करना होगा जब यह अच्छे से पक जाएगा तो यह तला छोड़ने लगेगा इसका मतलब यह अच्छे से पक गया है फ्लेम को हाई रखने से सारा मॉश्चर जल्दी जल्दी से अब्जार हो जाएगा फ्रेंड्स गाजर का हलवा बनाने के और भी बहुत सारे तरीके हैं आगे आने वाली वीडियो में मैं आपके साथ और भी तरीके शेयर करूँगी आज की वीडियो में जो मैं तरीका बता रही हूँ यह बहुत ही आसान है इस विदी से आप जटपट गाजर का हलवा बना कर तयार कर पाएंगे इसमें हमने कम दूद का इस्तिमाल किया है जिससे हमें समय भी कम लगने वाला है और इस तरीके से हमें गाजर को दूद के साथ गंटों पकाने की आवशकता भी नहीं रहेगी गाजर की और भी बहुत सारी हेल्दी रेसिपीस मैं आपके साथ अगली वीडियो में शेयर करूँगी हमें अपने खाने में गाजर का रोज इस्तिमाल करना चाहिए अब यहाँ पर मैंने खोया डाल दिया है लगबक आदा कप के करीब खोया मैंने यहाँ पर डाल दिया है और इसे मिक्स कर लूँगी खोय को भी आप मोटे छेदों वाले साइड से ग्रेट कर लीजिए कद्दु कस के मोटे छेदो वाले साइट से खोये को ग्रेट करके इसमें डाल दीजिए लगबग आधा कप के करीब खोवया मैंने इसमें डाला है अब इसे अच्छे से मि Zug कर लूगी खोवया डालकर आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और यहां पर मैंने 7-8 काजू को टुकड़े करके इसमें डाल दिया है और 3-4 एलाइची को कूट कर यहां पर मैंने डाल दिया है छोटी एलाइची को कूट कर मैंने यहां पर डाल दिया है खोया डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम को हम लो कर देंगे यहाँ पर आप चाहें तो ड्राइफरूट को घी में फ्राय करके भी ले सकते हैं लेकिन यहाँ पर हमने कम घी में बनाया है इसलिए ड्राइफरूट ऐसे ही डाल रही हूँ आप अपने मन पसंद के कोई भी ड्राइफरूट इसमें डाल सकते हैं और हल्वा रेडी होने के बाद लास्ट में भी इसमें आप एक दो चमज घी डाल सकते हैं जिससे कि इसमें शाइन आ जाए मैं यहाँ पर कम घी में बना रही हूँ यकीन मानिए यह बहुती स्वादिस्ट बनकर तयार होता है आप एक बार इसे ट्राय जरूर करें कम घी में यह बहुती स्वादिस्ट हल्वा बनकर तयार है आप एक बार बनाएंगे तो इसे बार बार बनाने का मन करेगा ये बहुत ही जल्दी बनने वाला है इस विधी से आप बनाएंगे तो समय भी बहुत कम लगने वाला है और स्वाद भी बहुत अच्छा आएगा रेसेपी पसंद आये तो लैक जरूर कीजिये चैनल पर नहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिये मिलती हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर